तो गाइज़ अगर आप लोगों का भी OmeTV ban हो चुका है, चाहे किसी भी रीज़न की वजह से, तो उसके बाद आपने पक्का इस Remove Ban पे तो ज़रूर क्लिक किया होगा। उसके बाद आप लोगों को पता ही है नौ सौ नब्बे रुपये मांगते हैं, जो कि ऑब्वियसली हम देने वाले हैं नहीं। और दूसरा ऑप्शन ये है कि हम चौदह पंद्रह दिन वेट करें, उसके बाद अपने आप अनबैन हो जाता है, लेकिन ऑब्वियसली इतना वेट कोई तो कोई करेगा नहीं। तो आप लोगों की तरह मैंने भी यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस देखी कि किसी तरह से फ्री में अनइंस्टॉल करने का तरीका मिल जाए, लेकिन जितनी भी वीडियोस थी यूट्यूब पे सारी की सारी फेक हैं। उसके बाद मुझे खुद से तरीका निकालना पड़ा यार, वही तरीका मैं आप लोगों से अब शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप OmeTV को अनइंस्टॉल कर दो, डाटा भी क्लियर कर सकते हो, लेकिन मैं आप लोगों को अनइंस्टॉल करके दिखा रहा हूँ। अनइंस्टॉल करके वापस से इंस्टॉल करना है, जिस तरह से एक नई ऐप इंस्टॉल करते हैं। तो जब तक ये ऐप इंस्टॉल होती है तब तक मैं आप लोगों से एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा। देखो ये तरीका हंड्रेड एंड टेन परसेंट वर्क करेगा, उस चीज़ की गारंटी मेरी है। लेकिन अब देखो ऑब्वियसली मैं आपके नाइन हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ बचा रहा हूँ, तो आप लोगों को मुझे एक फेवर करना होगा कि अगर ये तरीका आपके लिए काम करता है, जो कि ऑब्वियसली करने ही वाला है, तो इस Video के लास्ट में मैं आप लोगों को अपनी यू पी आई I D और क्यू आर कोड देने वाला हूँ। आप लोग जितना चाहे अपनी मर्जी से दस बीस तीस चालीस पचास सौ कितना भी सेंड कर सकते हो। देखो यार हज़ार रुपये बचा रहा हूँ तो इतना तो बनता है यार। तो और बाकी आप यूट्यूब पे देख लो, कहीं भी ये तरीका बताया ही नहीं है। तो फाइनली Video पे वापस आते हैं। तो पहले हम Facebook के साथ लॉगिन कर रहे थे तो बैन हो जाता है। अभी हमें लॉगिन करना है नीचे वाले ऑप्शन के साथ, जो कि है लॉगिन विद वी के। लेकिन ये लॉगिन विद वी के आप कितना भी करके देख लो, ये नहीं ओपन होता है, इसके आगे कुछ आता ही नहीं है। वो रीज़न ये है कि ये वी के वाली ऐप जो है ना वो इंडिया में बैन है। तो हमें इस ऐप को किसी तरह से चलाना है। आपको प्ले स्टोर में जाके ये वी के नाम की एप्लीकेशन सर्च करके ये वी के म्यूज़िक Video वाली एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। और ये ऐप जो है इंडिया में ये नहीं चलती है, तो उसके, उसको चलाने के लिए आपको एक वी पी एन भी इंस्टॉल करना होगा। तो फाइनली ये ऐप जो है वो इंस्टॉल हो चुकी है, इसको मैं ओपन करके दिखाता हूँ। तो ये ऐप जो है ना वो वी पी एन के बिना नहीं चलती, आप कितनी भी ट्राई कर लो। तो अभी हमें एक ना वी पी एन इंस्टॉल करना पड़ेगा, वो भी हम प्ले स्टोर से कर लेंगे, कोई भी अपनी मर्ज़ी से कोई भी कर सकते हो। तो आ, मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ। मैं टर्बो वी पी एन इंस्टॉल कर रहा हूँ, इसको इंस्टॉल करना है। तो फाइनली ये टर्बो वी पी एन ऐप जो है वो इंस्टॉल हो चुकी है। इसको ओपन करना है, एग्री एंड कंटिन्यू करना है और किसी भी सर्वर के साथ कनेक्ट कर दो यार, इंडिया को छोड़ के कोई भी सर्वर चलेगा। तो ये अभी ऐड को मैं कैंसिल कर देता हूँ यहाँ से, और आपको यहाँ पे टॉप पे क्लिक करके कोई भी इंडिया को छोड़ के कोई भी सर्वर सेलेक्ट कर लेना है। तो ये आ गए सारे सर्वर। तो ये यू यूनाइटेड किंगडम वाले सर्वर से मैंने कनेक्ट कर दिया, और जैसे ही वी पी एन, हाँ टॉप पे आपको दिख रहा है कि वी पी एन जो है वो कनेक्ट हो चुका है यूके के सर्वर के साथ। ये देखो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा यूनाइटेड किंगडम के सर्वर के साथ ये वी पी एन जो है वो कनेक्ट हो चुका है। तो अब फाइनली हमें वापस अपनी वी के वाली ऐप को ओपन करना और इसमें ना हमें अकाउंट बनाना है, जैसे Facebook में बनाते हैं अकाउंट बस उसी तरह से, लेकिन इसमें बड़ा ईजी होगा, सिर्फ फ़ोन नंबर के साथ अकाउंट बन जाएगा। तो यहाँ पे नीचे साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपको अपना फ़ोन नंबर डालना है, उसके बाद कंटिन्यू करना है। यहाँ पे एक आपको कैप्चा दिखाएगा, कोड दिखाएगा, ये कोड डाल लेना है जल्दी से।
और उसके बाद आपको सेंड पे क्लिक कर देना। तो जैसे ही सेंड पे क्लिक करोगे ना तो आपको ओटीपी की तरह ओटीपी नहीं आएगा, आपको कॉल आएगी आपके नंबर पे। और मैं आप लोगों को पूरा ये ध्यान से सुनना, आपको ओटीपी नहीं आएगा, आपको कॉल आएगी। जैसे अभी मुझे ये कॉल आ रही है तो इसके लास्ट के जो चार डिजिट है ना, जैसे इसका एट टू डबल नाइन, आपको वो यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है। तो आपको वो नंबर याद रखना है। मेरे तो दूसरे फ़ोन पे आई, आपके तो शायद इसी फ़ोन पे आएगी, तो आपको वो लास्ट के चार डिजिट यहाँ पे एंटर करके ओके कर देना। उसके बाद नाम, लास्ट नेम, फर्स्ट नेम, अपना बर्थडे और ये सब चीज़ें डाल के नेक्स्ट कर देना जल्दी से। मैं जल्दी से आप लोगों को करके दिखा देता हूँ। उसके बाद ये पासवर्ड क्रिएट करने को बोल रहा है, तो पासवर्ड जल्दी से डाल लो, कुछ भी अपनी मर्जी से जो आप जो भी डालते हो वो डाल लो जल्दी से। उसके बाद वापस से कंटिन्यू दबा दो। तो फाइनली गाइज ये अकाउंट जो है हमारा क्रिएट हो चुका है। अगर ये आपके सामने आता है तो नेवर पे क्लिक कर दो, जल्दी से स्किप वगैरह कर दो, एक बार चेक कर लो कि अकाउंट आपका बन गया है या नहीं। तो जल्दी से आपको आगे जाना। तो ये Facebook की तरह कोई ऐप है, बाहर की होगी, हमें पता नहीं कहाँ की, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। तो फाइनली इसमें हमारा अकाउंट बन चुका है। अब याद रखना ये सब करते हुए वीपीएन आपका कनेक्टेड ही होना चाहिए। अब वीपीएन कनेक्ट बैकग्राउंड में है, हमें OmeTV वापस से ओके करना है और साइन इन विद वीके पे क्लिक करना है। आप देख सकते हो ऊपर वीपीएन जो है वो हर टाइम कनेक्ट था। तो अभी देखो यहाँ पे साइन इन करने के बाद हमें नेक्स्ट पेज मिल गया, हम अलाउ पे क्लिक करेंगे और गाइज फाइनली हमारी ऐप जो है वो चलने लग जाएगी। हमारा जो बैन था वो फाइनली हट चुका है। हम OmeTV के होम स्क्रीन पे आ चुके हैं। आपकी वीडियो कॉल्स जो है वो आप वापस से स्टार्ट कर सकते हो। और हाँ, आपको अब वीपीएन या वीके ऐप जो हमने इंस्टॉल की थी उनकी अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो आप चाहें तो उन्हें अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। अब ये वैसे ही चलेगा जैसे आप पहले चलाते थे विदाउट वीपीएन। तो गाइज़ ये है मेरी यूपीआई आईडी और मेरा क्यूआर कोड। अगर आप लोगों को इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो आप लोग इस क्यूआर कोड को स्कैन करके या यूपीआई आईडी के थ्रू मेरी भी थोड़ी सी हेल्प कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।